और ये जो आप लोग सामने देख रहे हो फ्रेंड्स, ये मेरा लेफ्ट साइड है, इसके अंदर भी स्टोरेज रूम बनाऊंगा और सामने की तरफ जैसा कि आप सब लोग देख रहे हो। तो दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक बार Game Tag channel में। तो फ्रेंड्स मैं आप सबको बता दूं कि आज की इस वीडियो में मैं फाइनली अपना डिसाइड कर लिया हूं कि आज की इस वीडियो में मैं अपना कास्टल बनाना स्टार्ट कर दूंगा। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो सामने, मेरे सामने ये बफेलो जा रही है, थोड़ा इसे मैं मार लेता हूँ तो मुझे इससे एक्सपी भी मिल जाएगी और फूड भी मिल जाएगा। अभी आप लोग जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, अभी मेरी सिर्फ आठ एक्सपी है, इसलिए मैंने खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए लेदर सूट भी पहन रखा है, आप लोग जैसे कि देख रहे हो। तो अभी फ्रेंड्स मैं पहले इसे ज़रा मार लेता हूँ। तो अभी फाइनल फ्रेंड्स मैं इसे मार लिया हूँ। मैं सीधा जो मुझे मतलब यानी कि रो मटेरियल चाहिए अपना कास्टल बनाने के लिए, जैसे कि आप सब लोग को मैं बता दूं स्टोन ब्रिक्स लगेंगे और कोबल स्टोन। तो ये दोनों चीज़ फ्रेंड्स मैंने पहले से ही थोड़े थोड़े यानी कि स्टोर करके रख लिए हैं, ताकि मुझे अपना घर बनाते समय यानी कि कास्टल बनाते समय इनकी कमी ना पड़े। तो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैं आप सबको बताया था कि मुझे जब मुझे विलेजर मिल गए थे तो अभी मैंने थोड़े थोड़े मतलब यानी कि सामान इधर इस कमरे से उस कमरे में थोड़े थोड़े सामान स्टोर कर दिए हैं। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसे कि देख रहे हो ये सामने मेरा डॉग है, जो कि इससे मैं हमेशा बैठा के रखता हूँ। अगर कहीं आसपास जाना हो तो इसे थोड़ा लेके चलता हूँ अपने साथ। तो अभी ये बहुत उदास है, तो अभी मैं चलता हूँ इसे एक बोन दे देता हूँ। तो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, आप लोग ये देख रहे हो ये बगल में क्या है, तो ये आर्मर स्टैंड मैंने खड़ा किया है इसके लिए, ताकि इसे अकेलापन महसूस ना हो, फील ना हो इतना। तो अभी मैं इसे खिला रहा हूँ, खड़ा है ना, अरे हाँ खड़ा है, अब खड़ा है फ्रेंड्स। तो अभी फ्रेंड्स लगता है इसका पेट भर गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि इस ये पुतले को, लकड़ी के पुतले को अभी मैं ये बोन पकड़ा देता हूँ। जब इसे खाना रहेगा तो खा लेगा, नहीं खाना रहेगा तो ऐसा बैठा ही रहेगा। चल बैठ जानी। तो फ्रेंड्स आप सबको मैं एक बात और बता दूं कि अगर ये खड़ा रहता है तो निकल जाता है इसके बाहर, इसलिए फ्रेंड्स मैं इसे ज़रा बाहर यानी कि अंदर ही बैठा देता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स मैं अपने सामने वाले घर में आ गया हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं एक चेस्ट में सिर्फ ये चार ही ब्लॉक अभी कोबल स्टोन से रखा हूँ सिर्फ, लेकिन जो इसकी बगल वाली चेस्ट है उसको मैं पूरा कोबल स्टोन से फुल रखा हूँ, ताकि मुझे घर बनाते समय कोबल स्टोन की कमी ना पड़े। और फ्रेंड्स बगल में ही एक घर और है जहाँ पे मैं अपनी बड़ी वाली चेस्ट रखा हूँ। वो चेस्ट मतलब पूरा नहीं, आधा तो भी फुल है स्टोन ब्रिक्स से। तो वहाँ भी मैं चलता हूँ, आप सबको दिखाता हूँ। तो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पहले विलेजर थे वो यहाँ पे इस रूम को छोटा सा एक लाइब्रेरी रूम बनाए थे। तो अभी मैं चलता हूँ फ्रेंड्स ऊपर सीधा, आप सबको दिखाता हूँ कि कहाँ पे मेरी बड़ी वाली चेस्ट है। तो यहाँ पे मैं अभी इस चेस्ट को अपने ओपन करता हूँ। आप लोग को जैसा कि मैंने बोला था कि चेस्ट पूरा नहीं है तो भी आधा है, आधा स्टोन ब्रिक्स से फुल है। तो अभी मुझे जितना काम है उतना मैं ले लेता हूँ स्टोन ब्रिक्स और सीधा अपने घर के पास चलता हूँ।
सो, अभी फ्रेंड्स मैं अपने घर के पास आ गया हूँ। और ये जो सामने माउंटेन है फ्रेंड्स, अभी आप लोग ये जो देखे इसे मैं माइनिंग कर रहा हूँ। मुझे अपना बड़ा कास्टल बनाना है तो ये बीच में अड़ जाएगा, इसीलिए मैं इसकी धीरे धीरे माइनिंग कर रहा हूँ। कास्टल भी बनाऊँगा और इसकी माइनिंग भी करता जाऊँगा ताकि धीरे धीरे पूरा साफ़ हो जाए। तो अभी मैं इससे पहले ये सिप मार लूँ ज़रा, मुझसे मुझे इससे खाना मिल जाएगा और एक्सपी भी मिल जाएगा। अभी जगह तो फुल नहीं है, चलो पहले इसके अंदर चलता हूँ, चेस्ट के अंदर थोड़ा जगह खाली करता हूँ अपने इन्वेंट्री के अंदर, चेस्ट में ट्रांसफ़र कर देता हूँ। तो अभी आप लोग जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैंने अपने घर के अंदर ढेर सारे टॉर्च लगा के रखे हैं। इससे पहले फ्रेंड्स मैं एक बार और आया था, यानी कि जब पहले आया था अपने घर के अंदर फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ही दो तीन ज़ॉम्बी एक्सपोन हो गए थे और स्पाइडर भी, इसीलिए मैंने अपने घर के अंदर हर जगह टॉर्च लगा दिए हैं, ज़मीन में भी। तो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, आज का दिन तो ऐसे ही पूरा निकल गया, शाम भी हो गई। अब मैं सीधा सुबह आऊँगा तब आप सबको दिखाऊँगा कि आखिरकार क्या प्लान है मेरे कास्टल का। सो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो, अभी मैं सीधा अपने घर के सामने खड़ा हूँ। मैं ये तय कर रहा हूँ कि किस साइड से शुरुआत करूँ। तो अभी मैंने सोच लिया कि इस तरफ से अब मैं बनाना स्टार्ट कर देता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स मैं आप सबको ज़रा बता देता हूँ कि फ्रेंड्स मैंने ये सोचा है कि अभी ये जो यहाँ पे मैं ये स्टोन ब्रिक्स लगाऊंगा, मैं फ्रेंड्स ये सोचा हूँ कि मैं अपने अगल बगल यानी कि बालकनी रखूँगा। ये जो फ्रेंड्स जो बीच में ये घर है, इधर मैं अपनी गद्दी रखूँगा जहाँ पे मैं बैठूँगा, और मैं कुछ सीटें और लगाऊंगा, यानी कि चेयर बीच में, यानी कि एकदम हॉल टाइप का ये बीच में बनाऊंगा फ्रेंड्स। ऐसा कुछ मैंने डिसाइड किया है। तो अभी फ्रेंड्स इसे मैं पहले पूरा प्रिपेयर कर लूँ, ये यहाँ पे लग नहीं रहा है स्टोन ब्रिक्स। तो अभी मैं यहाँ से कूदूंगा तो डैमेज ज़रूर होगा। तो अभी मैं कैसे जाऊँ, अभी इसके बगल में लगाता हूँ ज़रा, लग जा भाई लग जा। ओ सही है लग गया। तो अभी मैं ऐसे कंटिन्यू, ओ भाई आखिरकार गिरी गया। सो अभी फ्रेंड्स इसे मैं थोड़ा बना लेता हूँ, तब आप सबको और दिखाता हूँ आगे। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो, मैं अपने दोनों तरफ उतना प्रिपेयर कर चुका हूँ जैसा कि मैं आप सबको बोल रहा था कि अपने ये बीच में हॉल रखूँगा, और फ्रेंड्स ऊपर मैं अपना दोनों तरफ स्टोरेज रूम रखूँगा, और फ्रेंड्स नीचे ऐसा करूँगा कि मैं अपने नीचे की तरफ विलेजर रहने के लिए, उनको भी रहने के लिए घर बनाऊंगा। तो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैं और थोड़ा प्रिपेयर कर लूँ। सो अभी आप लोग जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, मैं आप सबको पूरा वीडियो नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि फ्रेंड्स इसको बनाने में समय लग रहा है, यानी कि बहुत टाइम लग रहा है। और अगर आप सबको पूरा मैं दिखाने लगूंगा फ्रेंड्स तो बहुत आपको भी बोरिंग लगेगा, देखने का मन नहीं करेगा और फिर मेरे को भी बोरिंग लगेगा। इसीलिए मैं आप सबको फ्रेंड्स सिर्फ मेन मेन पार्ट दिखा रहा हूँ और आगे की प्लानिंग के अनुसार आप सबको दिखा रहा हूँ कि कहाँ पे मुझे क्या करना था, तो मैं अभी क्या किया हूँ। तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो, अभी मैंने जो ये वॉल प्रिपेयर की, ये फ्रेंड्स मेरे कास्टल की यानी कि अंदर की तरफ की ये फाइनल वॉल थी, और ये इधर मैं बीच में अपना दरवाज़ा रखूँगा अंदर इंटरेस्ट आने जाने का।
तो अभी फ्रेंड्स आप लोग जैसा कि देख रहे हो मैंने बगल में ये सीढ़ियाँ भी बना ली है स्टोन ब्रिक्स के ऊपर जाने के लिए, जैसा कि मैंने आप सबको बता रहा था। तो अभी फ्रेंड्स मैं एक तरफ की वॉल प्रिपेयर कर लिया हूँ, अब इधर की भी कर ले रहा हूँ मैं प्रिपेयर। तो अभी और आगे हो जाता है मेरा काम, तो फिर मैं आप सबको बताता हूँ। सो फ्रेंड्स जैसा कि मैं आप सबको बता रहा था कि अपने हॉल के अगल बगल बालकनी रखूँगा, उसका ये जो मैं पतला सा स्पेस है यानी कि जगह वो बना दिया हूँ यहाँ पे आने जाने घूमने के लिए। और यहाँ पे ऊपर मैं स्टोरेज रूम बनाऊँगा आप सबको फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप सबको बता रहा था। इधर ये मेरा इस साइड भी स्टोरेज रूम रहेगा फ्रेंड्स, और ये जो सामने का साइड है जैसे कि आप सब लोग देख रहे हो मैं उधर जगह छोड़ के रखा हूँ, तो उधर भी मेरा स्टोरेज रूम रहेगा। तो फ्रेंड्स अभी मैं ये सोचा हूँ कि जो मेरा बालकनी है उसके बॉर्डर पे फ्रेंड्स जो ये ओक वुड फ्रेंड्स होता है वो मैं लगाऊंगा, उससे मेरा लुक ज़्यादा थोड़ा बढ़िया रहेगा। सो फ्रेंड्स जैसा कि मैं आप सबको बता रहा था कि मैं आखिरकार कैसा अपना कास्टल बनाऊंगा, तो आपके सामने आज मैं ये जितना ये कास्टल बना चुका हूँ, तो अपने प्लानिंग के अनुसार आज मैं इतना ही प्लान किया था कि आज इतना ही बनाना है, नहीं तो फिर और आगे बनाऊंगा तो फिर ज़्यादा लेंदी वीडियो हो जाएगा। तो अभी फ्रेंड्स मैं चलूँगा ये सामने की, ये जो सामने माउंटेन है जिसकी मैं माइनिंग कर रहा हूँ, इसके ऊपर से दिखाता हूँ आप सबको इसका पॉइंट ऑफ व्यू के कैसा मेरे कास्टल दिख रहा है ऊपर से देखने में। सो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ तक ये मेरी वीडियो देखे हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना ताकि वो मेरे कास्टल का वीडियो देख सके ये कि मैं कितना ये बनाया हूँ। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको अपने आप पहुँच जाए। तो अभी मैं चलता हुआ फ्रेंड्स से थोड़ा ये इधर जो इनकी लीफ है ट्रीज की हटा देता हूँ, दिख नहीं रहा इधर से बराबर। ओ भाई ये नीचे गिर गया मैं। तो अभी ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि मेरे को ऊपर जाना बेकार था मेरा। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, ये सीधा आ गया हूँ टॉप पे। तो फ्रेंड्स आप सबको कैसा लग रहा है वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आगे मुझे और कैसा बनाना चाहिए अपना कास्टल ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं ज़रूर। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।